हेलो, जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब चैनल पे। जैसे कि साथियों आप सभी को मालूम है, कोई भी छात्र आईटीआई करता है और आईटीआई करने के बाद वो apprenticeship करना चाहता है तो उसके लिए यहाँ पर apprenticeship की ऑफिशियल वेबसाइट पे रजिस्ट्रेशन करना अनिवार्य है। यदि वो रजिस्ट्रेशन नहीं करता है तो किसी भी तरह की apprenticeship का फॉर्म निकलता है तो वो फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकता है। तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना अनिवार्य है। इस वीडियो के माध्यम से आपको यही जानकारी देने वाला हूँ कैसे आप apprenticeship Registration अपने मोबाइल के थ्रू कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर खुद देख सकते हैं, मैं यहाँ पर जो वेबसाइट ओपन किया हूँ ये आप मोबाइल के द्वारा ही ओपन किया हूँ और मोबाइल के द्वारा ही आपको बताने वाला हूँ कैसे आप रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। तो सिंपली आपको सबसे पहले गूगल पे जाना है और यहाँ पर आपको लिखना है apprenticeship portal registration. जैसे आप apprenticeship portal registration लिखते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा और नीचे आप स्क्रॉल करते हुए जाएंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा candidate registration apprenticeship training portal. अब इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद साथियों आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा कुछ इस तरह का। सबसे पहले आपको पर्सनल डिटेल्स देना है, जैसे कि यहाँ पर अपना नाम यहाँ पर लिखना है। अपना नाम यहाँ पर लिखिएगा, ध्यान रखिएगा सब कुछ यहाँ पर कैपिटल में होना चाहिए। नीचे आप जैसे ही आ जाते हैं जो कि यहाँ पर आपको फादर नेम देखने को मिल जाता है, तो यहाँ पर अपने पिताजी का नाम लिखना है। नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पर रिलेशनशिप पूछ रहा है कि आपका रिलेशनशिप क्या है, मतलब कि पिताजी से रिलेशनशिप क्या है, तो यहाँ पर आप लिखिएगा फादर, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर नीचे आ जाते हैं, या इसमें आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है, यहाँ पर आप मदर या सपोज, मतलब कि यहाँ पर आप सपोज भी कर देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है डेट ऑफ बर्थ। तो डेट ऑफ बर्थ यहाँ से आप कैलेंडर से चूज कर लीजिएगा, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ होगा। नीचे आ जाएंगे तो यहाँ पर आपको जेंडर सेलेक्ट करने के लिए कहा जाएगा। यदि आप यहाँ पर मेल है तो मेल पे क्लिक कीजिएगा और फीमेल है तो फीमेल पे क्लिक कीजिएगा। और इसके बाद यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर अनिवार्य, मोबाइल नंबर दे लीजिएगा। नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पर यहाँ से आपसे पूछा जाएगा इंटर व इंटरेस्ट मोबाइल नंबर, जो भी आपका मोबाइल नंबर यहाँ पर फिल कर दीजिएगा दोबारा। और यहाँ पर ईमेल आईडी, ध्यान रखिएगा ईमेल आईडी आपको वही फिल करना है जिसका पासवर्ड याद हो और आपके मोबाइल में एक्टिव है, क्योंकि ईमेल आईडी पे आपको एक मैसेज आपको प्राप्त होगा और उसी के द्वारा आपको लिंक पे क्लिक करके ओपन करना होता है। तो आपको सबसे पहले यहाँ पर ईमेल आईडी सही से फिल करना है, बिल्कुल गलत नहीं होना चाहिए। उसके बाद दोबारा यहाँ से पूछा जाएगा कि आप ईमेल आईडी दोबारा यहाँ पर फिल कीजिए, क्योंकि थोड़ा सी गलती होगा तो आपका यहाँ पर लोड नहीं लेगा। तो आपको यहाँ पर करना है क्लिक और नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पर आपको पासवर्ड चूज करना है। ध्यान रखिएगा ईमेल आईडी का पासवर्ड आपका अलग रहेगा और ये जो apprenticeship Registration आप कर रहे हैं इसका ईमेल जो होगा, इसका पासवर्ड जो रजिस्ट्रेशन का पासवर्ड होगा ये अलग होगा और ये आपको दो बार फिल करना है। इसमें ध्यान रखिएगा आप अपना नाम लिखें और कोई भी अक्षर आप कर दीजिएगा ताकि हार्ड आपका पासवर्ड बन पाए और कोई भी यहाँ पर ट्राई करे तो उसका ओपन ना हो। इसके बाद इतना करने के बाद आपको टिक करना है। तो चलिए मैं सारा प्रोसेस कर लेता हूँ, उसके बाद आपका अगला स्टेप बताता हूँ आपको क्या करना है।
तो सिंपली सारा प्रोसेस भरने के बाद आपको नीचे यहाँ पर एक सबमिट करने का ऑप्शन दिख जाएगा। आपको सिंपली इस पर सबमिट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का आइकन नज़र आ जाएगा, रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली लिख रहा है ये आपका मोबाइल नंबर और यहाँ पर सब कुछ यहाँ पर सही हो चुका है। और ये जो आपका शो, शो करेगा वे आपके ईमेल आईडी पर एक लिंक भेजा गया है, जो कि यहाँ पर साफ-साफ लिखा गया है कि the activation link will expire on below, जो कि यहाँ पर मेंशन डेट, मतलब कि इस डेट से यदि आप पहले नहीं करते हैं तो जो यहाँ पर लिंक भेजा गया आपके ईमेल आईडी पर वो एक्सपायर हो जाएगा। तो सबसे पहले आपको ईमेल आईडी चेक करना है। तो चलिए हम ईमेल आईडी चेक करते हैं। जैसे आप ईमेल आईडी खोलते हैं उसके बाद आपको यहाँ पर एक्टिव रजिस्ट्रेशन का यहाँ पर ऑप्शन दिख जाएगा। तो सिंपली आपको करना क्या है साथियों, यहाँ पर आपको एक्टिव पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप एक्टिव पे क्लिक करते हैं एक नया पेज ओपन हो जाएगा, जो कि यहाँ पर आपसे मांगा जा रहा है कि आप किस में ओपन करना चाहते हैं। तो आप इसको ब्राउजर में लेके जाइए, क्रोम ब्राउजर में। तो क्रोम ब्राउजर में आपको ओपन कर देना है इसको। तो आपके सामने कुछ इस तरह का ओपन हो जाएगा और ये जो है यूजर एक्टिवेट सक्सेसफुली यहाँ पर लिखा हुआ नजर आ जाएगा। अब आपको करना है क्या साथियों, जो आपने ईमेल आईडी इसमें फिल किया उसको आपको यहाँ पर फिल करना है और यहाँ पर जो आपने पासवर्ड यहाँ पर जनरेट किया, जो उसमें आपने रजिस्ट्रेशन करते हुए पासवर्ड को जो आपने फिल किया वही पासवर्ड आपको इसमें फिल करना है। और फिल करने के बाद आपको यहाँ पर एक टिक वाला ऑप्शन नज़र आ जाएगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं, इसी पे आपको टिक कर देना है। और टिक करने के बाद आपको यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करना है। तो चलिए मैं फटाफट कर लेता हूँ, उसके बाद अगला प्रोसेस मैं आपको बताता हूँ। जैसे ही आप यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करते हैं आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। जैसे ओपन हो गया तो यहाँ पर आपको लिखा हुआ नजर आएगा रेड कलर में कंप्लीट योर प्रोफाइल. तो सिंपली आपको इसी पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद सामने आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। पहले आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा एडिट का, अबाउट मी, इसी पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा, जो भी आपका बेसिक यहाँ पर डिटेल से आपके सामने शो करने लगेगा। आपका मोबाइल नंबर और यहाँ पर जो आपने मोबाइल नंबर फिल किया सब कुछ यहाँ पर शो करने लगेगा। अब आपको करना है क्या है साथियों, यहाँ पर नीचे आ जाना है और यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ का डॉक्यूमेंट मांगा जा रहा है, मतलब कि यहाँ पर आपको कुछ यहाँ पर अटैच करना पड़ेगा। जैसे कि यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर फादर नेम और यहाँ पर रिलेशनशिप और फादर नेम सब कुछ यहाँ पर मिला लीजिएगा। और मदर का नाम आपका इसमें नहीं शो कर रहा है तो अपने मदर का नाम यहाँ पर लिख दीजिएगा। नहीं लिखेंगे तो बाद में आपका यहाँ पर अदर यहाँ पर परेशानी देखने को मिल जाएगी। तो आपको सबसे पहले यहाँ पर मदर नेम और यहाँ पर स्टेट नेम और यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट यहाँ पर फिल करना है, सब कुछ यहाँ पर बताऊंगा। और यहाँ पर सेलेक्ट कैटेगरी यहाँ पर कीजिएगा, किस कैटेगरी के अंतर्गत आप फॉर्म को फिलअप कर रहे हैं। सिटी यहाँ पर लिखिएगा, पूरा एड्रेस आपको यहाँ पर लिखना है। यहाँ पर एड्रेस टू भी दिया गया तो आप पहले और दूसरे वाला एक ही कर दीजिएगा। स्टेट का नाम और यहाँ पर आपको आपका जो डिस्ट्रिक्ट है वो आपको नाम पूछा रहा है, पिन कोड पूछा जा रहा है और यहाँ पर कैंडिडेट सिग्नेचर इमेज पूछा जा रहा है। तो आपको एक यहाँ पर एक कॉपी पे सिग्नेचर करके और अपलोड करना पड़ेगा। उसके बाद प्रोफाइल इमेज भी आपको अपलोड करना पड़ेगा। आप यहाँ पर नीचे देख सकते हैं सब कुछ यहाँ पर शो कर रहा है। तो इस तरह आपको शो करना है। चलिए मैं आपको यहाँ पर शो करके अगला यहाँ पर बताता हूँ प्रोसेस क्या होने वाला है। तो साथियों इसके बाद आप पूरा डिटेल्स यहाँ पर फिल कर लीजिएगा। जैसे आप फिल करेंगे उसके बाद नीचे यहाँ पर जो आपको सिग्नेचर और आपका पैन कार्ड अपलोड करने के लिए कहा जाएगा। और उसके बाद ये जो आपका पैन कार्ड है केवल पीएनजी इमेज में या जेपीजी में या जेपीईजी में ही सपोर्ट कर रहा है, इसलिए थोड़ी सी आपको परेशानी होगी, लेकिन आप इसको क्रोम ब्राउजर से कर लीजिएगा, कन्वर्ट कर लीजिएगा, वो आपका कन्वर्ट हो जाएगा। कन्वर्ट करने के बाद आप सारी यहाँ पर प्रोसेस पूरा करने के बाद सबसे नीचे आपको जाना है, ठीक है। और यहाँ पर आपको अपने बारे में लिखना है। तो मैं जिसका यहाँ पर बना रहा हूँ वो एक स्टूडेंट है, तो लिख देंगे केवल I am student, बस आपका हो गया। या अदर भी आप यहाँ पर लिखना चाहते हैं तो लिख दीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर नीचे आप जाएंगे साथियों तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा, जैसे आप यहाँ पर सीधा नीचे आते हैं तो अपडेट का, ठीक है। तो आपको सिंपल इस पर अपडेट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है, यहाँ पर मैं क्लिक करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप जैसे अपडेट पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा जो कि अपडेट होकर, यदि आपने सही से बिल्कुल यहाँ पर फिलअप किया होगा तो कोई दिक्कत नहीं है, आपका यहाँ पर ओपन हो जाएगा। चलिए यहाँ पर वेट कर लेते हैं क्योंकि जो वेबसाइट है काफ़ी स्लो चल रही है। तो यहाँ पर देख सकते हैं अपडेट सक्सेसफुली हो चुका है, मतलब कि यहाँ पर कोई भी दिक्कत नहीं हुई है, ये सब कुछ यहाँ पर सही से हो चुका है। अपडेट सक्सेसफुल लिखने के बाद साथियों आप जैसे ही यहाँ पर नीचे आएंगे तो आपको एक ऑप्शन और नीचे यहाँ पर देखने को मिलेगा एड एजुकेशन, मतलब कि आप किस एजुकेशन पे इस प्रोफाइल को क्रिएट किए, आपका यहाँ पर टेक्निकल के लिए किए हैं या ग्रेजुएशन के लिए किए हैं या डिप्लोमा के लिए। तो आपको सिंपल यहाँ पर एड एजुकेशन पे क्लिक कर देना है। एड एजुकेशन पे क्लिक कर जैसे ही आप एड एजुकेशन पे क्लिक करते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा, जिसमें यहाँ पर सबसे पहले पूछा जा रहा है आप क्वालिफिकेशन आपका, मतलब किस पर आप क्वालिफिकेशन पे इस रजिस्ट्रेशन को कर रहे हैं। तो आप जैसे यहाँ पर सेलेक्ट पे क्लिक करेंगे तो आपसे एजुकेशन क्वालिफिकेशन और यहाँ पर ट्रेंड ऑर्डर स्कैम दिख जाएगा, तो आपको एजुकेशन क्लिक पे क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे इसके बाद नीचे आ जाएंगे तो सेलेक्ट your qualification नज़र आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पर नीचे आ जाना है और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ITI, तो आपको सिंपली ITI पे क्लिक कर देना है। ITI क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा कैटेगरी सेक्टर, आपको कैटेगरी सेक्टर पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा यदि आपने एनसीवीटी से किया होगा आईटीआई तो एनसीवीटी पे क्लिक कीजिएगा और एससीवीटी पे क्लिक किया करेंगे तो आप एससीवीटी से आईटीआई किए होंगे तब आप क्लिक करेंगे। तो फाइनली ये एनसीवीटी के छात्र का है तो हम एनसीवीटी पे क्लिक करते हैं और नीचे आ जाएंगे तो यहाँ पर स्पेशलाइजेशन के लिए लिख रहा है, तो इस पर आपको क्या करना है, ऑल यहाँ पर एजुकेशन लिख देना, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं ऑल एजुकेशन, ठीक है।
ऑल एजुकेशन यहाँ पर हो गया, ठीक है। अब इतना आपको लिखने के बाद साथियों आपको नीचे यहाँ पर यहाँ पर तीन आ एल हो गया तो इसको हम बैक कर देते हैं एक, और ये आपका हो गया, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑल एजुकेशन हो गया और नीचे यहाँ पर इंस्टीट्यूट का नाम आपको लिखना है, जिस इंस्टीट्यूट से आपने आईटीआई किया है। उसके बाद आपका एवरेज मार्क कितना है और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा टोटल मार्क और परसेंटेज, यहाँ पर सब कुछ आपको डिटेल्स में फिल करना है। फिल कर रहे उसके बाद मैं आगे यहाँ पर स्टेप आपको बताता हूँ आपको क्या करना है आगे। तो यहाँ पर साथियों पूरा यहाँ पर डिटेल्स आपको फिल करना है, क्वालिफिकेशन क्या है आपका, कब से आपने आईटीआई करना स्टार्ट किया और इसका एंड डेट कब है, तो ये आपको सब कुछ सर्टिफिकेट के नीचे आपको लिखा हुआ नज़र आ जाएगा, उस पर आप जाकर देख सकते हैं। सारे चीज़ यहाँ पर फिल करना पड़ेगा, कितने आपने अंक प्राप्त किया, सब कुछ यहाँ पर फिल करने के बाद यहाँ पर नीचे आपसे मांगा जाएगा क्वालिफिकेशन डॉक्यूमेंट, मतलब कि यहाँ पर साफ साफ नीचे भी लिखा गया है कि please upload a scan copy और इमेज ऑफ द मार्कशीट और सर्टिफिकेट प्लीज़ अपलोड ओनली जेपीजी पी और उसके बाद यहाँ पर पीएनजी मांगा रहा है। तो आप अपना मार्कशीट या सर्टिफिकेट यहाँ पर आपको अपलोड करना पड़ेगा, वो भी ध्यान रखिएगा चार एमबी से नीचे ही होना चाहिए, उससे ज़्यादा है तो आपका यहाँ पर एक्सेप्ट नहीं करने का। तो ये सारी प्रक्रिया करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको अपडेट पे क्लिक कर देना है। तो चलिए अब अपडेट पे क्लिक करके उसके बाद नेक्स्ट प्रोसेस आपको बताते हैं।
जैसे ही आप अपडेट पे क्लिक करेंगे आपका अपडेट सक्सेसफुली लिख देगा। यदि कोई भी गलती होती है तो वो रेड कलर पर ऊपर वहाँ पर ब्लिंक करने लगेगा, तो आप उसको सही कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आप आएंगे तो नीचे आपका यहाँ पर पूरा प्रोफाइल शो करेगा और नीचे आप आएंगे तो यहाँ पर आपको 50% आपका जो प्रोफाइल है कंप्लीट हो चुका है। तो आपको यहाँ पर आपको यहाँ पर नीचे क्लिक करना है। नीचे आप एजुकेशन क्वालिफिकेशन के नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको प्रेफरेंस आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा, क्योंकि यहाँ पर हम आईटीआई से कर रहे हैं तो यहाँ पर आईटीआई के बारे में हमको लिखना पड़ेगा, किस ट्रेड से हम आईटीआई करें, सब कुछ यहाँ पर। तो आपको सबसे पहले प्रेफरेंस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप प्रेफरेंस वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं आपके सामने एक नया पेज कुछ इस प्रकार का ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले आप इसमें क्लिक करेंगे प्रेफरेंस में, प्रेफरेंस लिस्ट में, तो आपसे यहाँ पर पूछा जाएगा कि आपने किस ट्रेड से आईटीआई किया है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं जो कि साफ-साफ यहाँ पर आपको नज़र आ रहा होगा, सिंपल यहाँ पर लिखा हुआ, तो आप इस पर क्लिक करके अपना ट्रेड चूज करेंगे। चलिए मैं आपको सारी प्रक्रिया करके उसके बाद आपको दिखाता हूँ कैसे कैसे करना है।
प्रेफरेंस पे क्लिक करके साथियों आपको ITI इलेक्ट्रीशियन सर्च करना है। उसके बाद ITI इलेक्ट्रीशियन लिखेगा, उसके बाद आपको ITI इलेक्ट्रीशियन लिख कर और नीचे आप जाएंगे तो अपडेट का ऑप्शन दिखेगा, अपडेट कर दीजिएगा। उसके बाद आपको नीचे आपको आधार कार्ड वेरीफाइड लिखेगा, ठीक है। तो आधार कार्ड पे क्लिक करके अपना आधार कार्ड नंबर केवल फिल करना है और नीचे जाकर एक टिक का ऑप्शन आपको छोटा सा गोले में दिख जाएगा, उसी पे आपको टिक करना है और अपडेट कर देना है। उसके बाद जो आपका यहाँ पर प्रोफाइल होगा वो आपका 80% हो जाएगा और 80% ही किया जाता है, 100% कब होता है, जब आप इस पर क्लिक करके और यहाँ पर आप नीचे जाएंगे तो जो आपका यहाँ पर कहा जाएगा बैंक अकाउंट जोड़ने के लिए, तो आप जब बैंक अकाउंट जोड़ेंगे तब आपका पूरा यहाँ पर 100% हो जाएगा। तो ये है कुछ आसान तरीका जो कि आप कर सकते हैं अपना यहाँ पर apprenticeship रजिस्ट्रेशन कुछ इस तरह से। बाकी इसमें और भी कुछ नहीं है, इस तरह आप रजिस्ट्रेशन करके आसानी से आप कोई भी फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। और जो शुरुआती में रजिस्ट्रेशन आपने किया, जो पॉपअप आया रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली का, वही रजिस्ट्रेशन से आप कोई भी फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। उम्मीद है साथियों आपको जानकारी पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो पर लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा।